Hi friends, welcome back to my channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और आप सभी को सबसे पहले जय श्री श्याम। तो अभी शाम के बज गए हैं चार और मैं अपने अपने लिए बना रही हूँ चाय। और मिष्टी ने बोला था कि मम्मा कुछ स्नैक्स वगैरह मुझे चाहिए खाने का, तो फिर मेरे पास ये रखे हुए थे, ये जो कटोरी टाइप से बन जाते हैं, ये जिनको तलते हैं ऑयल में। तो फिंगर्स वगैरह तो नहीं तले थे आज मैंने, पर ये कटोरियाँ रखी हुई थी तो इनको मैंने डीप फ्राई कर लिया है ऑयल में। और एक housewife की Shaam hote hi उसकी काम करने की duty चालू हो जाती है। वो तो खैर ऑल टाइम लगी ही रहती है housewife तो कुछ ना कुछ काम करने में। तो यहाँ पर देखिए ये फटना अच्छे से फूल गए थे बढ़िया वाले, तो इनके मैं तल रही हूँ। और अच्छा स्नैक्स है, टी टाइम के लिए बढ़िया है। आप हल्का फुल्का कुछ भी खा लो तो आपको भूख नहीं लगती है। और आजकल अब थोड़े हल्के फुल्के दिन भी बड़े होने लग गए ना, तो अब दिन में कुछ ना कुछ चाहिए ही होगा। तो बच्चों को तो एटलीस्ट कुछ ना कुछ चाहिए होता ही है कुछ खाने के लिए। और यहाँ पर ये चक्री टाइप्स भी लाई थी मैं, तो ये भी काफ़ी दिन से रखे हुए थे। वो होता ही है कभी कोई चीज़ हम लेके आ जाते हैं पर वो तलने में नहीं आ पाती है, तो ये रखने में आ गई थी मेरे से, मेरे से तलने में नहीं आ पाई थी। फिर मैंने आज फाइनली इनको तल ही लिया है। और थोड़ी बहुत हमें तल के रख लूँगी, तो जितना खाने में आएगा खा लेंगे, फिर बच्चे बाद में खा लेंगे। तो ये चीज़ ऐसी है कि आप इसको थोड़ा सा स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर मेरी चाय बिल्कुल बन कर के तैयार है और अब मैं इसको छान लूँगी। और अब चाय की क्वांटिटी थोड़ी कम करनी पड़ेगी क्योंकि गर्मियाँ आ गई हैं। और तो यहाँ पर बच्चे बैठ गए थे सीढ़ियों पे। यहाँ बच्चों को यहाँ सीढ़ियों पे बैठ के कुछ ना कुछ खाना बड़ा अच्छा लगता है। और हमारे भृगु को स्पेशली कोई भी चीज़ खाता है ना आजकल तो वो सीढ़ी पे बैठ जाता है। और उसके लिए मैंने बिना मिर्च वाले निकाल दिए थे और मिष्टी के में मसाला डाल दिया था अच्छे से मैंने। तो मसाले में मैंने मिर्च और थोड़ा सा अमचूर पाउडर और काला नमक और सादा नमक ये मिला करके ऐसा मसाला बना लिया था। तो फिर को हम उसको ऐसे भरक के खाते हैं ना इनके ऊपर, तो काफ़ी अच्छे और टेस्टी लगते हैं ये। और अब मिर्ची, मिष्टी तो अच्छे से खा लेती है, पर भृगु हमारा अभी भी प्रॉब्लम करता है। उसको थोड़ा सा भी मिर्च का अगर दे दो तो वो रोने लग जाता है। तो फिर मैं उसके लिए बिना मिर्च वाली ही निकाल देती हूँ। और आप देख सकते हैं कि हमारे मिष्टी के बुक्स वगैरह और बैग वगैरह चारों तरफ फैले हुए हैं। वो पढ़ाई कर रही थी तो उसने ऐसे के ऐसे रख दिए हैं अभी। तो मैं अब थोड़ी देर बाद झाड़ू वगैरह भी लगाऊंगी रूम की। तो मैं आ गई हूँ छत पर और सबसे पहले ये जितने भी कपड़े मैंने आज सुखाए हैं छत पे, तो इनको मैं अच्छे से उठा लेती हूँ। और अब काफ़ी अच्छी धूप निकलने लग गई है, जैसे कि आपको कुछ भी अगर धूप में डालना हो ना तो उसके हिसाब से काफ़ी अच्छी धूप निकल रही है। और इस मौसम में बहुत सारे लोग पापड़, पंगोड़ी और चिप्स, ख़ास तौर से ये चिप्स का ही टाइम है, चिप्स और पापड़ों का, तो ये बनाते ही हैं। तो अब अच्छी खासी धूप निकलने लगी है, तो इनका सीज़न भी आ गया। पर मैं नहीं बनाती हूँ क्योंकि अकेले बनना पॉसिबल नहीं है ये सब चीज़ें। तो मैं सारे कपड़े लेके आ गई थी नीचे और यहाँ पर ही मैंने चटाई पर ही रख लिए हैं और इनको बस मैं अच्छे से फोल्ड कर दूँगी।
तो मैं आपको बता रही थी कि आजकल ये चिप्स वगैरह का मौसम आ गया है। मुझे भी, हम लोगों को भी बड़ा शौक़ है और मतलब जैसे कि पियर में पहले हम काफ़ी बनाया करते थे, मम्मी अच्छे से बनाती थी। फिर हम खींचले बुलाते हैं ना उनको, वो भी बनाते थे और चिप्स वगैरह भी हमें हमारे हर सीज़न में बनते ही थे। पर आजकल पता नहीं दिन पे दिन चीज़ें कम होती जा रही हैं, लोगों का क्रेज़ भी ख़त्म हो गया है। आजकल हर चीज़ रेडीमेड मिल जाती है और जो जो लोग सिंगल रहते हैं ना, कम फैमिली वाले, तो फिर वो लोग तो हर चीज़ रेडीमेड लाना ही आ, सोच लेते हैं कि रेडीमेड ही ले आएंगे। तो चलिए अब मैं शाम के डिनर की तैयारी कर लेती हूँ और अब मैं खाने की तैयारी में लग गई हूँ। तो सब्ज़ी बना रही हूँ, तो मैंने मटर छील के रख ली थी, टमाटर काट लिए हैं। तो थोड़ा सा टमाटर मुझे कम लग रहा था, फिर मैंने आधा सा टमाटर और काट लिया था। तो आज खाने में मैं वही आलू मटर टमाटर की सब्ज़ी ही बनाऊंगी कि जब आपको कोई ऑप्शन समझ में नहीं आता है तो यूँ लगता है कि आलू मटर टमाटर ही बना लेते हैं, तो उससे क्या है रोटी अच्छे से भा जाती है। तो फिर मुझे सिंगल दाल वगैरह से खाना अच्छा नहीं लगता है रोटी वगैरह। और सब्ज़ी मैं कुकर में ही बनाना प्रेफर करती हूँ, ये आलू वाली। तो इसमें क्या है ना, अच्छे से मटर वगैरह अच्छे से पक जाते हैं। तो मसाला मेरा पक गया है अच्छे से, तो बस मैं अब इसमें अपने जो मटर वगैरह छील करके रखे हैं ना, ये मैं डाल दूँगी थोड़ी देर में। तो यहाँ पर डाल ही दिए हैं मैंने ये। और आज हुआ या ये था कि मेरे से एक गलती हो गई, मतलब मैंने आलूओं को चेक नहीं करा और उस मतलब मैंने देखा ही नहीं कि वो अच्छे से उबले भी हैं या नहीं, और मैंने उनको ऐसे ही छील लिया था। फिर बाद में मैंने जब उनको दबाया तो वो उसमें कसर थी थोड़ी सी। तो फिर ये अच्छी बात है कि मैं कुकर में बना रही हूँ तो क्या है, अब जितनी भी बची खुची कसर होगी ना इन आलूओं के अंदर की, वो अब पूरी हो जाएगी। मतलब मैं उसको ढक्कन लगा के सीटी ले लूँगी ना, तो ये अच्छे से उबल जाएंगे। साथ में जो मटर डालेंगे वो भी अच्छे से पक जाएंगे, तो इससे क्या है सब्ज़ी अच्छे से बन जाएगी। और मैं इसमें पानी ज़्यादा नहीं डालूँगी। मुझे वो होती ना आलू मटर टमाटर की बीच की लटपटी वाली सब्ज़ी, वो ज़्यादा अच्छी लगती है। मैं तो लटपटी ही बुलाती हूँ, आप बताइएगा आप लोग क्या बुलाते हैं। और चलिए लगा लेते हैं आटा। तो मैं बस आटा मैंने छान लिया था, इसमें नमक डाल दिया है और अब पानी डाल डाल के मैं गूंध लूँगी। और आटे के साथ ज़्यादा छेड़खानी करना मुझे पसंद नहीं है। मैं नॉर्मली नॉर्मली मतलब आटा उसन लेती हूँ, फिर उसको थोड़ी सी देर रख देती हूँ गलने के लिए, तो उससे ही आटा बड़ा अच्छा सॉफ्ट बन जाता है। थोड़ी देर अगर आप गला देते हैं आटे को तो। तो बस मेरा यहाँ पर आटा लगा दिया था मैंने। तो चलिए अब रोटी बनाना स्टार्ट कर देते हैं। और जब भी मैं आलू मटर टमाटर की सब्ज़ी बनाती हूँ तो बच्चों के लिए अलग से आलू निकाल लेती हूँ, क्योंकि बच्चे फिर सब्ज़ी नहीं खाते, उनको पराठा चाहिए होता है आलू का। तो जब भी कभी भी बनाऊँ मैं आलू की सब्ज़ी तो फिर मैं हमेशा ही बच्चों के लिए पराठा ही सेक देती हूँ।
पर हमारे लिए फिर मैं सब्ज़ी ही बनाती हूँ तो फिर मिष्टी के पापा भी कभी-कभी बोलते हैं कि आलू की सब्ज़ी मत बनाना, तुमने आलू खिला खिला के मुझे आलू जैसा कर दिया है, वो वाली बात है। पर क्या करें यार, आलू तो सभी सब्ज़ी में डलता है। अगर आप आलू ना ही नहीं डालेंगे किसी सब्ज़ी में तो फिर कैसे काम चलेगा। बिना आलू के मुझे नहीं लगता कोई सब्ज़ी टेस्टी और अच्छी लगती है। आप कितनी भी सब्ज़ी ले लीजिए, आलू गोभी, आलू मटर टमाटर, आलू पत्ता गोभी, आलू फली, सब चीज़ में ही आलू डलता है। तो हम बिना बिना आलू के कौन सी चीज़ बनाएं। आलू पालक ले लीजिए, जो भी दाल्स वगैरह होती है उसी में बस आलू नहीं डलता। बाकी तो मेरे हिसाब से जितनी भी सब सब्जियां होती है ना, उन सभी सब्जियों में आलू ज़रूर ही डलता है और आलू टेस्टी भी लगता है। तो आलू को तो बिना खाए हम रह नहीं सकते हैं, ऐसा है, लाइफ का हिस्सा बन चुका है आलू। और यहाँ पर मैं कुछ ना कुछ मेरे दिमाग में चल रहा था तो इसके चलते मेरी रोटी हल्की सी जल गई थी। तो ऐसा ही होता है, आप कभी भी रोटी वगैरह बनाते हो और अगर आपका ध्यान थोड़ा सा भी इधर उधर जाता है तो फिर रोटियां आपकी सही नहीं बनती हैं, मतलब जल जाती, लग जाती हैं। तो वही चीज़ मेरे साथ हुई थी कि मेरा दिमाग थोड़ा सा इस पे से हटा, रोटी पे से, और हाँ, मेरी रोटी थोड़ी सी ये वाली जल गई थी और फूली भी नहीं थी ये वाली रोटी मेरी। फिर मैंने दूसरी रोटी अच्छी, फिर तो दूसरी तो खैर मैंने ध्यान से ही बनाई थी, तो फिर वो मेरी सारी रोटियां अच्छी ही बन गई थी। और भृगु को ये रहता है कि आजकल उसको भी रोटी, मतलब यहीं पर पास में ही मेरे बैठा है वो, और आज उसने मेरा रोटी बनाना बड़ा मुश्किल कर दिया था क्योंकि वो बार-बार बोल रहा था कि मम्मा मुझे भी चाहिए, मैं भी बनाऊंगा, तो उसको रोटी बनानी थी। तो बड़ी मुश्किल से जाके मैंने अपनी रोटियां बनाई हैं।
क्या बना रहे हो?
हाथी दादा बना रही हूँ।
हाथी राजा बना रहे हो कि रोटी बना रहे हो?
हाथी दादा बना रही हूँ।
हाथी राजा बना रहे हो? ऐसे बनता है क्या हाथी राजा?
हाँ।
ये देखिए हमारे भृगु रोटी बेल रहा है भाई, इसने मुझे बड़ी मुश्किल से रोटी बनाने दी है। अभी पूरी बन गई रोटी, वाह यार बहुत अच्छी बनी है।
नहीं मम्मी मम्मी हाथी बन गई।
हाथी बन गई?
हम्म,
हाथी बना रहा है क्या इसे?
हम्म।
ये हाथी बना ली भृगु ने, वाह यार भृगु
मम्मी हाथी दादा मुंह में।
बन गई हाथी राजा। कैसे बनाते हैं हाथी?
रानी दादा के मुंह में।
हैं?
हाथी दादा के मुंह में।
हैं? अच्छा वाह यार, सूंड बना दी क्या हाथी राजा की? अच्छा
हाथी दादा दादले बोली दावड़ा।
हाँ, हलवा पूड़ी खाओ ना, पूड़ी बना रहा है क्या भृगु? हाथी राजा के लिए पूड़ी बना रहा है भृगु, है? वाह यार बहुत अच्छी बना दी भृगु ने, बहुत अच्छी बना दी। बन गई, बन गई, बहुत है।
ताना डालो आंटी।
आंटी खाना
नहीं।
ये यहाँ पर स्पेशल हाथी राजा के लिए बना रहा है खाना। <laughs> उसकी पूड़ी बन रही है, हलवा पूड़ी खाओ ना, तो पूड़ी बना रहा है हमारा भृगु हाथी राजा के लिए ना। और अभी देखिए आप, आरती की आवाज़ आ रही है, आरती हो रही है मंदिर में, तो मैं भी फ़िलहाल जल्दी से आरती कर लेती हूँ।
तो मैंने आरती कर ली थी और अब मैं मिष्टी का पराठा लगा रही हूँ यहाँ पर और मैंने इसमें सॉस रख लिया है और इसमें रख लूँगी आलू का पराठा और जल्दी से मिष्टी को दे आऊँगी खाने के लिए, तो वो खा लेगी फटाफट से। तो मैं आ गई हूँ किचन में और मैंने भी खाना खा लिया था, प्रभु को भी खिला दिया था। तो बची हुई जो भी सब्ज़ी है मैं इसको अब निकाल करके रख दूँगी। छोटी सी भगोनी है एक मेरी, उसमें रख देती हूँ मैं। और ये मूली मैंने काटी थी, तो मूली क्या है ना, आज अभी जैसे कि थोड़ी भी दिन रखी हुई हो जाती है तो थोड़ी सी ख़राब सी हो जाती है वो, तो फिर खाने में इतनी टेस्टी लगी नहीं थी, तो फिर मैं इसको भी हटा ही दूँगी यहाँ से। पर कोई चीज़ रखी रहती है तो फिर ना उसको उस टाइम पे मैं हटाती नहीं, बाद में ही हटाती हूँ। और ये जो मैंने स्नैक्स वगैरह तले थे इनको मैं सारे बचे गए थे थोड़े बहुत, तो मैं ये पॉलीथीन में इनको रख दूँगी, तो भृगु को कल खाना होगा तो वो कल भी खा लेगा। और किचन काउंटर मैंने ऑलरेडी पहले ही साफ़ कर दिया था, थोड़ा सा और साफ़ कर दिया। फिर मैं जितने भी सारे बर्तन हैं इन सबको अच्छे से अरेंज कर दूँगी। तो अभी वैसे इतने ज़्यादा बर्तन नहीं थे, अभी तो सिंक में मेरे ढेर हो रहे हैं बर्तन, इनको अभी करना है वॉश करना बाकी है। तो अपने इस वाले वीडियो को फ़िलहाल मैं कर देती हूँ यहीं पर एंड। आप लोगों को आज का मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर कर दे, शेयर कर दे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो अब मैं आपसे मिलूंगी अपने नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye and take care. और आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप लोग कमेंट ज़रूर ज़रूर करा कीजिए, तो मैं वेट करूँगी आपके कमेंट्स का।